अस्सलाम वालेकुम my dear students, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हम पढ़ रहे हैं Financial Management by Gitman, chapter number nine है कैपिटल बजटिंग टेक्निक। आज हमारा लेक्चर नंबर फोर्टीन है और आज हम प्रॉब्लम नंबर सिक्सटीन करेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। Nicholson Roofing Material Incorporation is considering two mutually exclusive projects, each with an initial investment of one lakh fifty thousand. दोनों की जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, आउटफ्लो है, वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। The company's board of director has set a four year payback requirement and has set its cost of capital at nine percent. Payback period maximum उन्होंने फोर ईयर्स बताया हुआ है और required rate of return cost of capital जो है वो नाइन परसेंट है। The cash inflow associated with the two projects are as follow. दो प्रोजेक्ट्स है, प्रोजेक्ट ए एंड बी। तो प्रोजेक्ट ए जो है ये हमारी एनुइटी है, forty five thousand each year आ रहा है, जबकि प्रोजेक्ट बी के अंदर हमारे पास फर्स्ट ईयर में सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, सेकेंड ईयर में सिक्सटी थाउजेंड है और उसके बाद फिर वो एनुइटी बन रहा है। तो बी जो प्रोजेक्ट है इसमें मिक्स स्ट्रीम और प्लस एनुइटी है, तो इसमें दोनों चीज़ें मिक्स है। तो हमारे पास प्रोजेक्ट्स की तीन टाइप्स बन रही हैं, एनुइटी, मिक्स स्ट्रीम और ये थर्ड पार्ट, ये सॉरी प्रोजेक्ट बी के अंदर ये तीसरी किस्म क्या बन रही है, मिक्स स्ट्रीम प्लस एनुइटी। तो सबसे फर्स्ट पार्ट के अंदर उसने ए पार्ट में पूछा हुआ है calculate payback period, B part में उसने पूछा हुआ है नेट प्रेजेंट वैल्यू ज़ीरो परसेंट पे, फिर दोबारा से नेट प्रेजेंट वैल्यू आपने निकालनी है दोनों प्रोजेक्ट की नाइन परसेंट पे, और उसके बाद आपने IRR बताना है और फिर आपने उसके बाद रैंकिंग करनी है। तो सबसे पहले हम ए पार्ट के अंदर Payback Period निकालते हैं। तो हमारे पास प्रोजेक्ट ए है, ये हमारे पास एनुइटी है। तो एनुइटी वाले फार्मूले से हम जो है वो प्रोजेक्ट ए का Payback Period निकालते हैं। हमारे पास फार्मूला था present value of outflow divided by R. तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो हमारे पास था एक लाख पचास हज़ार प्रोजेक्ट ए के अंदर, और हमारे पास आर जो था वो था फोर्टी फाइव थाउजेंड। ये डिवाइड किया तो हमारे पास three point thirty three years आ गया। ये बिल्कुल सिंपल था, एनुइटी थी, तो ये हमने फार्मूला लगा के निकाल लिया। जबकि जो प्रोजेक्ट बी है वो हमारे पास मिक्स स्ट्रीम प्लस एनुइटी थी, तो उसके लिए हम मिक्स स्ट्रीम वाले फार्मूले से ही टेबल से इसको सॉल्व करेंगे। तो टेबल के अंदर हमारे पास सबसे पहले ईयर, कैश फ्लो और फिर बैलेंस आ जाएगा। सबसे पहले ईयर ज़ीरो के अंदर हमारे पास आउटफ्लो आ जाएगा एक लाख पचास हज़ार और ये माइनस में आ रहा है, बैलेंस में भी सेम अमाउंट आ जाएगी। उसके बाद ईयर वन के अंदर हमारे पास जो इनफ्लो था वो था सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड में से सेवेंटी फाइव थाउजेंड माइनस किया तो आपके पास सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही माइनस में आ जाएगा। उसके बाद ईयर टू के अंदर हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड इनफ्लो था प्रोजेक्ट बी के अंदर, अब सेवेंटी फाइव में से सिक्सटी माइनस किया तो फिफ्टीन थाउजेंड माइनस में आ रहा है स्टिल। उसके बाद ईयर थ्री के अंदर हमारे पास थर्टी थाउजेंड इनफ्लो था और ये माइनस किया तो हमारे पास प्लस में आ रहा है फिफ्टीन थाउजेंड। अब हमने बात की थी जहाँ पे हमारा जो बैलेंस है वो ज़ीरो हो जाएगा, वो हमारा Payback Period होगा। लेकिन अगर हमारे पास वैल्यू ज़ीरो नहीं होती बल्कि प्लस में चली जाती है तो फिर उसके बाद हमने बात की थी हम एक फार्मूला लगाएंगे और वो फार्मूला हमारे पास क्या था, A plus B over C. अब ये ए बी और सी जो है ये कहाँ से आएगी, हमने बात की थी कि जिस साल में आपकी वैल्यू प्लस हो जाएगी उससे आपने जो लास्ट ईयर है, जैसे कि ईयर थ्री के अंदर आपकी वैल्यू प्लस में चली गई है तो इससे लास्ट जो ईयर है वो कौन सा, ईयर टू, तो ये हमारा ए होगा और इसी साल का जो बैलेंस होगा वो हमारा बी होगा और जो नेक्स्ट ईयर है थ्री वाला उसकी जो हमारे पास इनफ्लो है वो हमारी सी वैल्यू होगी। तो अब इसको फार्मूले में वैल्यूज़ को पुट कर लेते हैं। हमारे पास एक की वैल्यू थी टू, बी था हमारे पास फिफ्टीन थाउजेंड और सी हमारे पास है थर्टी थाउजेंड। अब फिफ्टीन थाउजेंड को थर्टी थाउजेंड पे डिवाइड किया और प्लस टू किया तो ये हमारे पास टू पॉइंट फाइव ईयर्स आ जाएगा। तो ये हमारा Payback Period था। और उसके बाद सेकंड पार्ट के अंदर उसने आपसे पूछा हुआ था calculate net present value of each project at zero percent. अब ज़ीरो परसेंट पे हमने payback sorry net present value calculate करनी है। प्रोजेक्ट ए की हम सबसे पहले निकालते हैं। तो प्रोजेक्ट ए हमारे पास एनुइटी थी, तो एनुइटी का फॉर्मूला लगा लेते हैं नेट प्रेजेंट वैल्यू के लिए, present value of inflow minus present value of outflow. अब दो चीज़ें हमें चाहिए, सबसे पहले प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो निकालते हैं और इसके लिए हम प्रेजेंट वैल्यू एनुइटी का फॉर्मूला लगा लेते हैं, R into present value interest factor annuity I into N. अब इसमें हम डाटा पुट कर लेते हैं। आर हमारे पास फोर्टी फाइव थाउजेंड था प्रोजेक्ट ए में, आई जो है वो उसने आपको बताया हुआ ज़ीरो परसेंट और एन जो है वो सिक्स ईयर था, छः सालों का उसने आपको डाटा दिया हुआ था। अब इसमें हम वैल्यूज पुट करते हैं तो आर हमारे पास forty five thousand, present value interest factor annuity, I जो है वो ज़ीरो परसेंट और एन जो है वो सिक्स आ जाएगा। हमने टाइम वैल्यू ऑफ मनी वाला चैप्टर किया था, चैप्टर फोर, उसके अंदर अगर आपको याद हो तो हमने बात की थी अगर एन हमारा ज़ीरो हो तो फिर हमारा जो प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर है वो वन आएगा, क्योंकि आपका जो टेबल है एनुइटी वाला जिसमें से हम वैल्यूज़ देखते हैं उसमें आप अगर जाके देखें तो आपके पास नंबर ऑफ पीरियड्स के अंदर ज़ीरो और इसी तरह से इंटरेस्ट रेट के अंदर ज़ीरो परसेंट, ये दोनों चीज़ें आपके पास नहीं दी हुई टेबल के अंदर। तो इसलिए ये रूल याद रखिएगा, जब भी आपके पास जो टाइम पीरियड है अगर वो ज़ीरो दिया हो तो आपका जो प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर है वो आपका हमेशा वन आएगा। आपने इसे रूल्स के तौर पे याद रखना है। हमने ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी वाले चैप्टर में भी पॉइंट ये डिस्कस किया था। इसी तरह से अगर आपके पास इंटरेस्ट रेट ज़ीरो परसेंट हो तो उस सूरत में आपके पास जो प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर आएगा वो इज इक्वल टू एन आएगा। ये रूल आपने अच्छी तरह से याद रखना है। अगर आपके पास एन ज़ीरो है तो आपके पास एन अगर आपके पास ज़ीरो है तो आपके पास जो प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर है वो वन आएगा, और अगर इंटरेस्ट रेट आपके पास ज़ीरो है तो प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर आपके पास एन आएगा। ये एनविटी के लिए भी रूल है और ये सिंपल के लिए भी रूल है। तो अभी हम देखते हैं हमारे पास उसने क्वेश्चन के अंदर जो इंटरेस्ट रेट दिया हुआ वो ज़ीरो परसेंट दिया हुआ है। तो ज़ीरो परसेंट अगर हमारा फैक्टर होगा तो अभी हमने बात की हमारा प्रेजेंट वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर वो किसके इक्वल होगा, एन के इक्वल होगा। तो यहाँ पे हमारे पास एन कितना था, वो सिक्स था। तो अब हम इसको यहाँ पे फार्मूले में वैल्यूज पुट करते हैं और हमारे पास फोर्टी फाइव थाउजेंड था। तो ज़ीरो परसेंट के ऊपर हमारे पास जो फैक्टर आएगा वो कितना आ जाएगा, वो सिक्स आ जाएगा, क्योंकि हमने अभी ऊपर बात की कि आई हमारा ज़ीरो होगा तो then हमारा जो फैक्टर आएगा वो is equal to किसके होगा, एन के, और एन हमारे पास यहाँ पे सिक्स था। तो ये वाला पॉइंट ज़रा ध्यान से समझना है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू लाख सेवेंटी थाउजेंड और present value of outflow one lakh fifty thousand. इसको फॉर्मूले में पुट कर लेते हैं, two seventy thousand minus one fifty thousand, ये हमारे पास आ रही है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये हमारे पास ज़ीरो परसेंट के ऊपर प्रोजेक्ट ए की जो नेट प्रेजेंट वैल्यू आ गई वो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ गई। इसी तरह से आपने प्रोजेक्ट बी की जो है वो कैलकुलेशन करनी है। तो प्रोजेक्ट बी जो है वो हमारे पास मिक्स स्ट्रीम प्लस एनविटी था, तो ये हमारे पास present value interest factor zero percent आ जाएगा। और प्रेजेंट वैल्यू ईयर ज़ीरो के अंदर हमारे पास ये माइनस में आ जाएगा एक लाख पचास हज़ार आउटफ्लो है हमारे पास। उसके बाद ईयर वन के अंदर आपके पास था सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फिर ईयर टू के अंदर आपके पास था सिक्सटी थाउजेंड, और उसके बाद हमारे पास एनविटी बन रही थी ईयर थ्री से लेके सिक्स तक एनविटी थी। तो इसलिए अगर आपके पास एनविटी दी हो तो प्रेजेंट वैल्यू निकालते वक्त इसको जो है वो अलहदा अलहदा लिखने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ से एनविटी हो जाए वहाँ से आपने वो सारी वैल्यूज़ एक दफ़ा ही लिख देनी है और आपने नंबर ऑफ़ ईयर्स इधर शो कर देनी है कि कहाँ से लेके कहाँ तक। तो ईयर थ्री से लेके सिक्स तक वो एनविटी थी, इसलिए हमने थर्टी थाउजेंड एक दफ़ा ही लिखा। तो अब हम फैक्टर पुट करते हैं, तो ज़ीरो परसेंट के ऊपर ज़ीरो ईयर के ऊपर तो हमेशा फैक्टर वन ही आएगा, ये हम पीछे करते आ रहे हैं। अब हमारे पास ईयर वन जो है उसके अंदर भी हमारे पास फैक्टर क्या आ जाएगा, वन, क्योंकि ज़ीरो परसेंट है। तो ज़ीरो परसेंट के ऊपर हमने बात की हमारा फैक्टर जो है वो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसी तरह से ईयर टू के अंदर भी हमारा फैक्टर जो है वो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, क्योंकि हमारे पास जो इंटरेस्ट रेट है वो ज़ीरो परसेंट है। अब जो ईयर थ्री टू सिक्स है यहाँ पे एन हमारा सॉरी फैक्टर हमारा कैसे आएगा, तो यहाँ से काउंट कर लें तीन से लेके छः तक, तीन चार पाँच और छः, तो ये चार साल बन रही हैं, तो यहाँ पे हमारा जो फैक्टर आएगा वो फोर आएगा। ये पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए। ईयर आपने ज़ीरो परसेंट के ऊपर वन लिख लिए हैं, लेकिन अगर आपके पास एनविटी है तो उसके अंदर आपने क्या करने हैं, जितने वो ईयर्स हैं उतने आपने ईयर सॉरी फैक्टर लिख लेने हैं। अब इनको आपस में आपने मल्टीप्लाई कर देना है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड, और इसको आपने फोर से मल्टीप्लाई किया तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड ये आपके पास आ जाएगा।
इन सबको प्लस माइनस करते हैं तो ये आपके पास प्लस के अंदर आ रहा है one lakh five thousand, one lakh five thousand. तो बच्चों ये आपके पास प्रोजेक्ट बी की नेट प्रेजेंट वैल्यू आ गई ज़ीरो परसेंट के ऊपर। तो ये हमने बी पार्ट कंप्लीट कर लिया। अब उसके बाद सी पार्ट के अंदर उसने आपसे पूछा था दोबारा से आपने नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है, लेकिन अब आपने नाइन परसेंट के ऊपर निकालनी है। तो सबसे पहले प्रोजेक्ट ए की हम नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं। फार्मूला आपके पास ये एनुइटी था, तो एनुइटी का formula present value of inflow minus present value of outflow. इसमें अब हमें सबसे पहले क्या चीज़ चाहिए, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो। तो ये फार्मूला हमने लगाया इसका, आर हमारे पास फोर्टी फाइव थाउजेंड था, आई जो है वो हमारे पास नाइन परसेंट और एन जो है वो तो सिक्स ईयर ही रहेगा। अब वैल्यूज पुट कर लेते हैं forty five thousand, nine percent और सिक्स ईयर। अब टेबल में से जाके हम एनुइटी वाले टेबल में से नाइन परसेंट पे सिक्स ईयर में इसका फैक्टर देखते हैं। तो ये हमारे पास present value interest factor annuity का टेबल है। तो इसमें हमने नाइन परसेंट के ऊपर कितने सालों में देखना है, छः सालों के अंदर फैक्टर आपके पास ये आ जाएगा four point four eight six. तो अभी हमने जो पीछे फॉर्मूला लगाया उसके अंदर जाकर हम ये फैक्टर पुट कर देते हैं। तो ये हमने फैक्टर पुट किया four point four eight six, multiply किया तो two lakh one thousand eight seventy आ जाएगा आपके पास। उसके बाद present value of outflow one lakh fifty thousand, formula लगाया और इसमें वैल्यूज पुट कर लेते हैं two lakh one thousand eight seventy और one lakh fifty thousand minus किया तो ये आपके पास fifty one thousand eight seventy net present value आ जाएगी आपके पास नाइन परसेंट के ऊपर प्रोजेक्ट ए की। अब इसी तरह से हम प्रोजेक्ट बी की जो है वो नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं नाइन परसेंट के ऊपर, और ये हमारे पास मिक्स स्ट्रीम प्लस एनुइटी था। तो सेम जिसे हमने पीछे किया जीरो परसेंट के ऊपर बिल्कुल वैसे ही करना है, लेकिन अब हम इसको नाइन परसेंट पे कर रहे हैं। तो ईयर वन जीरो के अंदर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, फिर ईयर वन में आपके पास seventy five thousand, year two में आपके पास सिक्सटी थाउजेंड और फिर ईयर थ्री टू सिक्स जो है ये फिर से एनुइटी बन गई है। और ईयर ज़ीरो के ऊपर तो हमेशा फैक्टर वन आएगा। अब हम टेबल में से जाके सिंपल वाले टेबल में आपने देखना है present value interest factor simple में नाइन परसेंट के ऊपर ईयर वन टू और तो ये देखिएगा आपके पास टेबल दिया हुआ है, तो हमने कितने परसेंट पे देखना है, नाइन परसेंट के ऊपर। ईयर वन के अंदर हमारे पास कितना आ रहा है फैक्टर zero point nine one seven, ये हमने टेबल में पुट किया। इसी तरह से ईयर टू के ऊपर आपके पास फैक्टर आ रहा है zero point eight four two, इसको भी हमने पुट किया। अब आपके पास जो ईयर थ्री टू सिक्स है इसके जो फैक्टर हैं वो सारे आपने प्लस करके लिखने हैं। तो ये आपके पास year three two six three four five six, तो इन सारे सालों के जो फैक्टर है वो आपने प्लस कर लेने हैं, point double seven two, point seven zero eight, point six five zero, point five nine six, इन चारों को आपने प्लस किया तो ये आपके पास two point seven two six आ जाएगा। तो ये पॉइंट ज़रा आपने ध्यान से समझना है। ये आपने टाइम वैल्यू ऑफ मनी वाले चैप्टर में बिल्कुल सेम इस तरह के क्वेश्चन किए थे।
प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए। तो अब इनको हम आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपके पास माइनस में आ जाएगा one lakh fifty thousand, sixty eight thousand seven seventy five, fifty thousand five twenty and eighty one thousand seven eighteen. सबको प्लस माइनस किया तो ये आपके पास नेट प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी fifty one thousand seventy five. तो ये प्रोजेक्ट बी की आपके पास नाइन परसेंट के हिसाब से नेट प्रेजेंट वैल्यू आ चुकी है। अब इसके बाद नेक्स्ट पार्ट के अंदर उसने आपसे पूछा हुआ था IRR of each project. तो सबसे पहले हम IRR निकालते हैं ट्रायल एंड एरर मेथड से प्रोजेक्ट ए का। तो आपने प्रोजेक्ट ए की नेट प्रेजेंट वैल्यू ऑलरेडी जो है वो नाइन परसेंट पे अभी पीछे निकाल ली थी, तो उसी को आप आगे कंसीडर करते हैं। तो नाइन परसेंट के ऊपर आपने देखी उसकी net present value project A की पॉजिटिव आई थी। तो अब हम उसी रेट को, आपको याद होगा लास्ट लेक्चर के अंदर भी मैंने आपको बताया था, अगर आपने लास्ट पार्ट के अंदर नेट प्रेजेंट वैल्यू निकाली हुई है तो नेक्स्ट जब आप रेट अज्यूम करेंगे तो आप उसको कंसीडर करते हुए फिर आगे रेट अज्यूम करेंगे। तो लास्ट पार्ट के अंदर सी पार्ट में आपने प्रोजेक्ट ए की नेट प्रेजेंट वैल्यू नाइन परसेंट के हिसाब से निकाली और वो पॉजिटिव आई थी। तो हमें चाहिए नेगेटिव में वैल्यू, तो हमने बात की थी अगर हमारी वैल्यू पॉजिटिव आएगी तो हम अपने रेट को क्या करेंगे, मज़ीद बढ़ा लेंगे। नौ परसेंट पे किया था तो अब हम जो है उसको पंद्रह परसेंट पे कर लेते हैं। ये मैंने आपको बताया था कि हमें पाँच परसेंट इंक्रीज़ करना है, लेकिन ये कोई फिक्स नहीं कि आपने हमेशा पाँच परसेंट ही इंक्रीज़ करना है। तो नाइन पे किया था, अब हम नेक्स्ट जो है वो पंद्रह परसेंट पे करके देख लेते हैं। तो नेट प्रेजेंट वैल्यू ये एनुइटी वाला फॉर्मूला लगेगा इसमें, क्योंकि एनुइटी थी तो इसमें हमारे पास प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो चाहिए, उसके लिए हमने फॉर्मूला लगाया और आर जो था वो फोर्टी फाइव थाउजेंड था, I N जो है वो सिक्स ईयर था और आई जो है वो हमने फिफ्टीन परसेंट अज्यूम किया। ये ट्रायल एंड एरर मेथड है। तो फिफ्टीन परसेंट हमने अज्यूम किया क्योंकि नाइन परसेंट पे पॉजिटिव था, तो हम मज़ीद रेट को बढ़ाएंगे नेगेटिव वैल्यू के लिए। अब हमने दोबारा से फिफ्टीन परसेंट पे जो है वो कैलकुलेशन कर लेनी है, forty five thousand, fifteen percent और सिक्स ईयर आप टेबल में से जाके फिर से वैल्यूज़ देखते हैं तो ये फिफ्टीन परसेंट के ऊपर आपके पास ईयर सिक्स के अंदर रेट आपके पास आ रहा three point seven eight four. तो ये आपके पास एनुइटी वाला टेबल है, तो ये टेबल आपने बहुत ध्यान से देखना है। अब इस फैक्टर को पुट करते हैं, फैक्टर हमने पुट किया three point seven eight four, multiply किया तो one seventy thousand two eighty और आउटफ्लो हमारे पास वन लाख फिफ्टी थाउजेंड था। फार्मूले के अंदर हमने दोनों वैल्यूज़ पुट की और ये हमने माइनस किया तो ये आपके पास twenty thousand two eighty, still ये आपके पास फिर से पॉजिटिव आ रहा है। तो हमने बात की थी जब तक नेगेटिव ना हो जाए हमें ये कैलकुलेशन ऐसे ही करते रहना पड़ेगा। अब हमें फिर दोबारा से इसको ट्राई करते हैं, अब हम ट्वेंटी परसेंट पे ट्राई करते हैं क्योंकि फिर पॉजिटिव आ रहा है, तो पॉजिटिव आएगा तो रेट को मज़ीद बढ़ाते जाएंगे और अगर नेगेटिव आएगा तो रेट को कम करते जाएंगे। अब फिर से पॉजिटिव आया, अब हम ट्वेंटी परसेंट पे ट्राई करते हैं, तो हमने ट्वेंटी परसेंट अज्यूम किया। अब दोबारा से हम जो है वो फार्मूला लगाते हैं और ये हमने ट्वेंटी परसेंट अब हमने पुट किया फार्मूले के अंदर एनुइटी वाले में, अब फिर से जाके हम टेबल में देखते हैं ट्वेंटी परसेंट पे ईयर सिक्स के अंदर। तो ये हमने ट्वेंटी परसेंट पे ईयर सिक्स के अंदर देखा तो हमारे पास फैक्टर आ रहा है थ्री पॉइंट टू सिक्स। इसको हम फार्मूले के अंदर पुट करते हैं और मल्टीप्लाई किया तो one forty nine thousand six seventy आपके पास आ जाएगा। और उसके बाद आउटफ्लो आपके पास था वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये हमने फार्मूले में पुट किया। और अब जो है हमारे पास माइनस में वैल्यू आ चुकी है तीन सौ तीस। तो आपने देखा पंद्रह परसेंट पे, नौ परसेंट पे भी हमारे पास पॉजिटिव था, फिर उसके बाद पंद्रह परसेंट पे किया फिर पॉजिटिव आया, अब हमने बीस परसेंट पे किया तो अब ये नेगेटिव आ रहा है। तो बच्चों ये पॉइंट आपने अब याद रखना ध्यान से, आपने लास्ट टू रेट्स लेने हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे नौ परसेंट पे पहले किया था, फिर हमने पंद्रह पे किया और अब हमने बीस पे किया, तो आपने एंड वाले दो रेट लेने हैं जिस पे नेगेटिव और पॉजिटिव होगा। ये लास्ट लेक्चर के अंदर कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे, तो ये पॉइंट आपने बहुत ध्यान से याद रखना। अगर आपके पास दो तीन चार दफ़ा हो जाता है तो आपने जो सबसे लास्ट टू रेट्स हैं जिस पे एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव होगा तो वो आपने लेने हैं। तो यहाँ पे अब हम इंटरपोलेशन करेंगे किसके ऊपर, पंद्रह और बीस के ऊपर। तो ये हम नेक्स्ट इंटरपोलेशन करते हैं। तो इसमें हमसे हम छोटा रेट लेंगे पंद्रह और बीस में हमारे पास पंद्रह परसेंट जो है वो छोटा रेट था। अब इसी के हम नेट प्रेजेंट वैल्यू जो है वो पुट करते हैं ट्वेंटी थाउजेंड टू एटी, आप देख लीजिएगा पीछे से। और इसी तरह से आपने नीचे भी यही वाली वैल्यू लिखनी है और ऊपर आपने दोनों रेट्स का पंद्रह और बीस का डिफरेंस लिया तो वो फाइव परसेंट आपके पास डिफरेंस आ रहा था। और नीचे जो है वो हम ट्वेंटी परसेंट के ऊपर जो हमारी नेट प्रेजेंट वैल्यू आई थी माइनस तीन सौ तीस वो पुट करेंगे। ऊपर हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये आपके पास वन थाउजेंड एंड फोर्टीन आ जाएगा और नीचे माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके आपके पास प्लस हो जाएगा। अब इसको मज़ीद हम सॉल्व करते हैं, ऊपर सेम वैल्यू और नीचे प्लस होके ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स फोर्टीन आ जाएगी। अब हमने वन थाउजेंड फोर्टीन को ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स फोर्टीन पे डिवाइड करके पॉइंट फिफ्टीन इसमें प्लस कर दिया तो ये आपके पास point one double nine two आ जाएगा। इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दे तो आपके पास रेट आ जाएगा nineteen point ninety two percent. तो ये हमारे पास IRR जो है वो प्रोजेक्ट ए का कैलकुलेट हो चुका है। इसी तरह से हम बिल्कुल जो है वो प्रोजेक्ट बी का जो है वो IRR trial and error method से कैलकुलेट करते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास मिक्स स्ट्रीम और एनुइटी दोनों थी, तो मिक्स स्ट्रीम और एनुइटी के लिए आप यही वाला फार्मूला यूज़ करेंगे जो हमने मिक्स स्ट्रीम के लिए यूज़ किया था। लास्ट लेक्चर के अंदर भी हमने लास्ट क्वेश्चन में भी ये फार्मूला यूज़ किया था, minus present value of outflow plus cash flow year one, cash flow year two and so on, जितने भी ईयर्स होंगे। अब इसके अंदर हम अज्यूम करते हैं ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट पे हमने इसको सॉल्व किया तो आपके पास प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो जो है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगी। प्रोजेक्ट बी के अंदर आपके पास ईयर वन में कैश इनफ्लो जो था वो था सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फिर सिक्सटी थाउजेंड और फिर इसी आग, इसी तरह आगे थर्टी थर्टी थाउजेंड था। तो ये चाहे एनुइटी हो या मिक्स हो, तो आपने इसी तरह से इसको कर लेना है। इसमें मिक्स्ड और एनुइटी दोनों हैं, तो आपने इसी फार्मूले से करना है, चाहे वो मिक्स स्ट्रीम अकेला हो या इसके अंदर आपको एनुइटी भी दी हो। तो नीचे हमने फैक्टर पुट किया ट्वेंटी परसेंट, तो ये आपके पास वन पॉइंट ट्वेंटी की पावर वन, वन पॉइंट ट्वेंटी की पावर टू एंड सो ऑन, ये ईयर सिक्स तक ऐसे ही जाएगा। अब आपने ये सारा कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेना है। वन पॉइंट ट्वेंटी की पावर वन लेके आपने सेवेंटी फाइव थाउजेंड को इसके साथ डिवाइड कर देना है। तो ये सारी वैल्यूज़ आपने पावर लेके डिवाइड कर देनी है, तो ये आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो ये वैल्यूज़ आपने सारी रिकॉर्ड कर लेनी है और इनके बाद आपने इनको प्लस माइनस किया तो ये आपके पास आ रहा है एट थाउजेंड नाइन्टी नाइन। तो ये आपके पास Net present value जो है वो प्लस में आ रही। अब हमें जो है वो माइनस में चाहिए, तो अब पॉजिटिव आ रही है तो रेट को मज़ीद बढ़ा लेते हैं, चूँकि ट्वेंटी परसेंट पे पॉजिटिव आ रहा था तो अब हम ट्वेंटी फाइव पे कर लेते हैं। आपको रूल याद होगा, हमने बात की थी Net Present Value positive आएगी तो रेट को बढ़ाते जाएंगे, और अगर Net Present Value minus में आएगी, नेगेटिव आएगी तो रेट को कम करते जाएंगे। अब मज़ीद हम पच्चीस परसेंट पे करके देख लेते हैं इसको। हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट अज्यूम किया अपना रेट, तो ये मैंने फॉर्मूला नहीं यहाँ पे लिखा, डायरेक्टली मैंने वैल्यूज़ पुट कर दिया। ट्वेंटी फाइव परसेंट पे ये हमने नीचे फैक्टर सिर्फ चेंज किया, ऊपर वाली वैल्यूज़ बिल्कुल सेम रहेंगी। अब इनको डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी सारी। या आप इसको कैलकुलेटर से करके देख लीजिएगा। इन सारी वैल्यूज़ को हमने प्लस माइनस किया तो ये आपके पास अब माइनस में आ चुका है छः हज़ार दो सौ सत्तावन। तो आपके पास बीस परसेंट पे प्लस में आया था और ये ट्वेंटी फाइव परसेंट पे आपके पास माइनस में आ गया। अब हम जो है वो बीस और पच्चीस के बीच में इंटरपोलेशन कर लेते हैं। तो ये आपके पास ट्वेंटी फाइव परसेंट और ट्वेंटी परसेंट था, तो उनमें से जो छोटा रेट था वो था ट्वेंटी परसेंट। तो ये हमने ट्वेंटी परसेंट लिखा और ट्वेंटी परसेंट के ऊपर जो आपकी Net Present Value आई वो हमने ऊपर और नीचे दोनों जगह पे पुट की, दोनों रेट्स का डिफरेंस लिया फाइव परसेंट था और नीचे हम करेंगे माइनस, और ये जो आपके पास ट्वेंटी फाइव परसेंट के ऊपर आपकी जो Net Present Value आई थी माइनस में वो हमने लिखी छः हज़ार दो सौ सत्तावन, ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे हम इसको और नीचे माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसको मज़ीद हमने जो है ऊपर वाली वैल्यू बिल्कुल सेम आ जाएगी चार सौ चार अशारिया पचानवे और नीचे हमने प्लस किया तो ये आपके पास fourteen thousand three fifty six. अब फोर हंड्रेड एंड फोर को हम डिवाइड करेंगे fourteen thousand three fifty six पे और प्लस पॉइंट ट्वेंटी करेंगे तो ये आपके पास point twenty two eighty two आ रहा है। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो twenty two point eighty two percent आ जाएगा। तो ये आपके पास प्रोजेक्ट बी का जो है वो IRR भी कैलकुलेट हो चुका हुआ है। अब इसके बाद जो है उसने कहा था आपने रैंकिंग करनी है इन सारी चीज़ों की बेस के ऊपर। तो सबसे पहले हम Payback Period की बेस पे जो है वो रैंकिंग करते हैं। Payback Period के अंदर आपके पास प्रोजेक्ट ए का जो आया था वो आया था थ्री पॉइंट थर्टी थ्री ईयर्स और प्रोजेक्ट बी का आपके पास आया था टू पॉइंट फाइव ईयर्स। तो ये आपको याद होगा हमने बात की थी Payback Period की बेस पे जिसका Payback Period कम होगा वो प्रोजेक्ट हमारे लिए बेटर होगा। तो अब इन दोनों में से मुझे बताएं किस प्रोजेक्ट का जो Payback Period है वो कम है। तो प्रोजेक्ट बी जो है उसका Payback Period कम है और प्रोजेक्ट ए का जो Payback Period है वो ज़्यादा है। तो इसलिए हम प्रोजेक्ट बी जो है वो रैंकिंग में नंबर वन पे आ जाएगा और प्रोजेक्ट ए जो है वो रैंकिंग में नंबर टू पे आ जाएगा। तो ये हम टेबल के अंदर लिख लेते हैं इसको। ये ऊपर जो है ये सारी वर्किंग है, इसे आपको करने की ज़रूरत नहीं है, वो मैंने आपको समझाने के लिए लिखी है, लेकिन अगर आप करना भी चाहें तो आप कर भी सकते हैं। मेन जो हमारा आंसर है वो ये नीचे टेबल के अंदर है। तो देखिएगा project A and B ranking. तो बच्चों मुझे बताएं ए एंड बी में से ए जो है वो सेकंड नंबर पे आएगा। तो ये हमने Payback Period की बेस पे जब रैंकिंग की तो प्रोजेक्ट ए ये सेकंड नंबर पे आया और प्रोजेक्ट बी जो है वो आपके पास फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। ये इसकी रैंकिंग हो गई। और इसी तरह से इसके बाद हम Net Present Value की बेस पे जब रैंकिंग करेंगे तो देखते हैं हम प्रोजेक्ट ए की Net Present Value ज़ीरो परसेंट पे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आई थी और नाइन परसेंट के ऊपर fifty one thousand eight seventy आई थी। और इसी तरह से प्रोजेक्ट बी की हमारे पास ज़ीरो परसेंट पे वन लाख फाइव थाउजेंड और नाइन परसेंट पे fifty one thousand zero seventy five. तो Net Present Value की बेस पे जब हम रैंकिंग करेंगे तो जिसकी Net Present Value ज़्यादा होगी वो हमारे लिए जो वो रैंकिंग में नंबर वन पे आएगा। तो प्रोजेक्ट ए जो है इसकी Net Present Value zero percent पे भी और नाइन परसेंट पे भी दोनों में ज़्यादा आ रही है और बी की कम आ रही है। इसका मतलब Net Present Value की बेस पे जब हम रैंकिंग करेंगे तो प्रोजेक्ट ए जो है वो फर्स्ट पे आएगा और प्रोजेक्ट बी जो है वो सेकंड नंबर पे आ जाएगा। इसी तरह से अब हमने IRR की बेस पे रैंकिंग करनी है तो प्रोजेक्ट ए का 19.92% और प्रोजेक्ट बी का 22.82% और IRR की बेस पे हमने बात की थी जिस प्रोजेक्ट का IRR ज़्यादा होगा उसको हम नंबर वन पे लिखेंगे। तो अब मुझे बताएं प्रोजेक्ट ए और बी इन दोनों में से ए जो है वो सेकंड नंबर पे आएगा और बी जो है वो आपके पास फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। तो ये हमारा आज का क्वेश्चन था। इसके अंदर ऑलमोस्ट हमने पीछे जितने भी टॉपिक अभी तक डिस्कस किए हैं इस क्वेश्चन के अंदर उसने वो सारी चीज़ें पूछी हुई हैं, बहुत डिटेल के साथ ये हमने क्वेश्चन किया है। इसमें Payback Period भी निकाला हमने, Net Present Value भी, और फिर हमने IRR भी निकाला। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। तो अगर आपको समझ आ गई है तो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर जो है वो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, और अगर नहीं आए किसी पॉइंट की समझ तो फिर भी आप बता दीजिएगा ताकि मैं उसको एक्सप्लेन कर दूं। तो बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।